लेकिन भायों बैनों हम लोग आजहादी के अमरित काल्ब हैं हमारी 75 साल की यात्रा को उसका गवरोगानी करते रहेंगे अपनी ही पीठ थप थपाते रहेंगे तो हमारे सपने कहीं दूर चले जाएंगे और इसलिए 75 साल का काल्गन कितना ही शांदार रहा हो कितने ही संकटों वाला रहा हो कितने ही चुनोतियों वाला रहा हो कितने ही सपने अधुरे दिखते हो उसके बावजुद्धी आज जब हम अमरित काल में प्रवेश कर रहे हैं अगले 25 वार्ष हमारे देश के लिए अत्रिन्त महत्व पूरा है और इसलिए जब मैं आज मेरे सामने लाल किरोश पर से 130 करोर देश वासियों के सामर्थ का स्मरण करता हूँ उनके सप्रों को देखता हूँ उनके संकल्पों के अनुभूती करता हूँ तो साथियों मुझे लगता है आने वाले 25 साल के लिए हमें उज पांच पंच प्राण पर अपनी शक्ति को केंद्रित कर दी हो अपने संकल्पों को केंद्रित करना होगा अपने स्सामर्थ को केंद्रित करना होगा और हमें उन पंच प्राण को लेकर के 2047 जवाजह अधि के 100 साल होंगे आधाधि के दिवानों के सारे सपने पूरे करने का जिम्मा उठा करके चलना होगा जब मैं पंच प्रान की बात करता हूँ तो पहला प्रान अब बेश बड़े संकल्प लेकर के ही चलेगा बहुत बड़े संकल्प लेकर के चलना होगा और वो बड़ा संकल्प है विक्सित भारण अब उससे कुछ कम नहीं होना जाए बड़ा संकल्प दूसरा प्रान है किसी भी कौने में हमारे मन के भीतर आदतों के भीतर गुलामी का एक भी आउश अगर अभी भी है तो उसको किसी भी हालत में बचने नहीं देना अब सत्प्रतिशत सेंकलो साल की गुलामी ने जहां में जकर कर रखा है हमारे मन और भाव को बांच करके रखा हुआ है हमारी सोच में विकृतियां प्यदा करके रखी है हमें गुलामी की छोटी सी छोटी चीज भी कहीं नज़राती है हमारे भीतर नज़राती है हमारे आसपास नज़राती है हमें उससे मुक्ति पानी ही होगी यह हमारा दूसरी प्राण शक्ती है तीसरी प्राण शक्ती हमें हमारी विरासत पर गर्ब होना चाहिए हमारी विरासत के प्रती क्योंकि यही विरासत है जिसने के भी भारत को स्वानिम काल दिया था और यहीं विरासत है जो समन्या कुल नुकुल परिवर्टन करने की आदत रखती है यहीं विरासत है जो काल भाय चोड़ती रही है नित्य नूतन स्विकारती रही है और इसलिए इस विरासत के प्रती हमें गर्व होना चाहिए चौथा प्राण वो भी उतना ही महत्वपूर्ण है और वो है एकता और एक जुटता एक सो तीस करोर देश स्वाचियों में एकता न कोई अपना न कोई पराया एकता की ताकत एक भारत स्रेश्ट भारत के सपनों के लिए हमारा चौथा प्राण है और पांचवा प्राण पांचवा प्राण है नागरीकों का कर्तव्या नागरीकों का कर्तव्या जिसमें प्रधान मंत्री भी बाहर नहीं होता है मुख्यमंत्री भी बाहर नहीं होता है वो भी नागरीक है नागरीकों का करतव यह हमारे आने वाली पती साल के सपनों को पूरा करने लिए एक बहुत बड़ी प्राण शक्ति है